नमस्ते, स्वागत है आपका mummytuber india में। आज मैं लेके आई हूँ अपर KG class यानी कि Sr. K.G. class के लिए दो सैम्पल Question papers. पहला Question paper होगा state board और cbse board के पैटर्न पे based and second Question paper होगा icse board के पैटर्न पे बेस्ड। Maths का Question paper मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, आप आई बटन में जाके उसका लिंक चेक कर सकते हैं। Time is 2 hours, maximum marks 70। And जैसे मैं अपने हर वीडियो में बोलती हूँ, ये सब्जेक्टिव है, ये स्कूल टू स्कूल डिपेंड करता है कि वो कितने मार्क्स के रिटन लेते हैं, कितने के ओरल लेते हैं और टाइम कितना देते हैं, बट पैटर्न मोर और लेस सेम ही रहता है। Question 1, write lower case alphabets from A to Z, ये 10 मार्क्स का है। Question 2, match the correct pair. बच्चे को पेयरिंग सिखाई जाती है तो 8 टू 10 पेयर्स सिखाए जाते हैं जिसमें से कुछ पूछे जाते हैं एग्जाम में। Socks, shoes, table, chair, bat, ball, copy, pen, fork, spoon. Question 3, write 2 rhyming words for each of the given words. अब यहाँ पे वर्ड्स दिए गए हैं, ये भी बच्चे को class में ऑलरेडी पढ़ाया जाता है, मतलब 8 से 10 वर्ड्स पढ़ाए जाते हैं और उनके 2 से 3 राइमिंग वर्ड्स भी पढ़ाए जाते हैं। उनमें से कुछ बच्चे से एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, उनको समझाया भी जाता है कि राइमिंग वर्ड्स कैसे होते हैं और आप कैसे अपने मन से भी कुछ राइमिंग वर्ड्स लिख सकते हैं। तो मैट का cat, bat, sat, rat, book, look, hook, इस तरीके से पूछा जाता है। ये 10 मार्क्स का है। Feet, late. Question 4, write the plural of the following. Singular दिए गए हैं, बच्चे को प्लूरल लिखना है। Book, books, cat, cats, man, men, egg, eggs, door, doors. Question 5, fill the correct word with these and और दोज. अब, अ, दीज और दोज का कॉन्सेप्ट बच्चे को पढ़ाया जाता है। ये 10 मार्क्स का पूछा है। यहाँ पे, अ, बच्चे को फिल करना है कि दीज आएगा कि दोज आएगा। बॉल्स बनी है, these are 3 balls. Arrow के साथ दूर बर्ड्स बनी है, those are beautiful birds, these are colouring pencils, those are dark clouds, those are tall trees. Question 6 है एक्शन वर्ड्स। कुछ फिगर्स बने हैं और जो एक्शंस वो परफॉर्म कर रहे हैं उससे मैच करना है। जैसे ये खेल रहा है तो प्लेइंग, ये डांसिंग, ये reading, he is walking and this one is bathing. Question 7, write few lines about my family, my pet, my school, my school bag. Uh, जो भी टॉपिक है ये सारे टॉपिक्स class में पढ़ाए जाते हैं, मतलब पूरे साल में बच्चे को करीब 5 से 6 टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं और उन पे 4 से 5 लाइंस लिखना भी सिखाया जाता है। तो कोई भी एक टॉपिक पूछ सकते हैं और उस पर 4 से 5 लाइंस बच्चे को लिखनी होती है। ये 10 मार्क्स का है। एंड डिक्टेशन, डिक्टेशन में बच्चे को वर्ड सिखाए जाते हैं class में और ये वर्ड्स सी वी सी वर्ड्स होते हैं, C V C C words हो से, हो सकते हैं या फिर कलर्स के नेम हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है जो ऑलरेडी class में बताया गया है उसी पे बेस्ड होता है। अब देखते हैं second question paper. Question 1, use the correct word in, on, under. Prepositions बताए जाते हैं UKG class में, तो ये प्रेपोजिशंस पे क्वेश्चन है। The spoon is in the glass, the ball is on the chair, the boy is standing under the tree, the cat is under the table, the cat is on the mat. Question 2, write two words beginning with the following letters. A से Z तक बच्चे को दो दो वर्ड्स लिखने सिखा दिए जाते हैं, मतलब A से और B से इस तरीके से Z तक स्टार्ट होने वाले दो दो वर्ड्स। तो कोई भी एट रैंडम यहाँ पे दे दिया है, ये 5 मार्क्स का है। Next question, question 3, select the correct answer and fill in the blanks. यहाँ पे राइमिंग वर्ड का कॉन्सेप्ट है, बट जैसे कि cbse बोर्ड में डायरेक्ट राइमिंग वर्ड्स पूछे गए थे, जैसे आपने इस पेपर में देखा यहाँ डायरेक्ट राइमिंग वर्ड्स पूछे गए थे, icse बोर्ड में थोड़ा सेंटेंस फॉर्म में पूछा जाता है। तो फर्स्ट है this is a blue glue pen. बच्चे को यहाँ ब्लू और ग्लू में से सिलेक्ट करना है। This is a blue pen. Peter has a pet cat mat, यहाँ आएगा cat. Frog jumps in the bond pond, यहाँ आएगा pond. Tina is reading a hook book, book. A dash den hen is in the coop, hen. Question 4, write a or an. A cat, an ant, an umbrella, a chair, a tiger. Write the opposites of the given words. Now, uh, cbse board में opposites orals में आता है एंड icse बोर्ड में कुछ 8 से 10 ऑपोजिट लिखना भी सिखा देते हैं। तो यहाँ पे 5 ऑपोजिट्स पूछे हैं, वो बच्चे को लिखने हैं। Up, down, happy, sad, fast, slow, clean, dirty, in, out. Question 8, take the correct word for 10 marks. यहाँ पे ही, शी और इट का कॉन्सेप्ट है। Sid dances well, he has won many prizes. I have a dog, it likes to go for a walk. My mother is a good cook, she has cooked chapatis for me. Tina is my friend, she likes to play with me. It is raining today. Question 9, write few lines on my school, Holi, my favourite food. Again 5 से 6 टॉपिक्स जो भी class में पढ़ाए जाते हैं उनमें से एक टॉपिक पे लिखने को दिया जाता है for 10 marks. And finally dictation, ये भी बच्चे को class में ही पढ़ा दिया जाता है, उसके बाहर का नहीं पूछते। अगर ये वीडियो आपके बच्चे के एग्जाम प्रिपरेशन में हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ इसको लाइक करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करिएगा और देखते रहिए mummytuber india. नमस्ते।